Guys welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो Per day की तरह हम लोग आज भी 10 क्वेश्चन जनरल इंजीनियरिंग का कवर करेंगे जो JSSC JE and BPSC AE के लिए बेनिफिशियल एंड इंपॉर्टेंट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड जितनी भी अपडेट है वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और अगर आप किसी भी सर्विस पब्लिक सर्विस कमीशन का या स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं और जनरल इंजीनियरिंग का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से कनेक्ट हो जाएं। तो चलिए हम लोग Per day की तरह 10 क्वेश्चंस स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है a negative resistance is an element. Option है that can act only as a source of active power, that can act as a source of both active as well as reactive power, that can act only as a source of reactive power, that will store energy. तो इसका करेक्ट आंसर होगा that can act only as a source of reactive power. तो कहीं पर भी अगर निगेटिव रेसिस्टेंस हो एक एलिमेंट होगा, क्वेश्चन पूछ रहा है कि a negative resistance is an element, negative resistance एक एलिमेंट होगा, कब होगा उसी के बारे में पूछा गया। तो यहाँ पर that can act only as a source of reactive power, जब वो एक्ट करेगा किसके सोर्स के according, source of reactive power. अगर सोर्स ऑफ रिएक्टिव पावर रहेगा तो निगेटिव रेसिस्टेंस एक एलिमेंट होगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो सी होगा। ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स में कई बार पूछा गया है एसएससी में एंड bpsc ae की जो एग्जामिनेशंस होती है जनरल इंजीनियरिंग में, एंड इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी ये क्वेश्चंस इलेक्ट्रिकल वाले को ब्रांच पेपर में ये क्वेश्चंस पूछा गया है। Next questions, next questions, the base width of a junction transistor is chosen by design to be small so that, option है the electric field becomes large, the concentration gradient of injected carriers is small, the recombination of injected minority carriage is reduced, the majority carried carriage easily reach the collector. तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया the base width of a junction transistor is chosen by design to be small so that, तो जो जंक्शन ऑफ ट्रांजिस्टर का होता है उसको कैसे चूज किया जाता है, तो यहाँ पर वही पूछा गया है क्वेश्चंस में। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या होगा, डी हो जाएगा, the majority carriage easily reach the collector. तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ये भी क्वेश्चंस बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से है और कई बार एग्जामिनेशंस में पूछा भी गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है To increase the switching speed of a PN junction diode, option है the N region width should be made larger, the N region width should be made smaller, the P regions bulk resistance should be larger, none of the above is true. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर the N region width should be made smaller, N region का जो विड्थ होना चाहिए वो स्मॉलर होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। ये भी क्वेश्चंस बेसिक इलेक्ट्रिकल से है और आज हम लोगों को मैक्सिमम क्वेश्चंस बेसिक इलेक्ट्रिकल से ही इलेक्ट्रिकल पार्ट से मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल वाले कमेंट करके बताएंगे कि हमारा जो क्वेश्चंस आप लोगों को सॉल्व करवा रहा हूँ वो क्वेश्चंस का ऑप्शंस करेक्ट है। अगर आपको कहीं पर कन्फ्यूजन है तो आप इलेक्ट्रिकल वाले कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस, नेक्स्ट क्वेश्चन है threshold voltage of a MOSFET can be reduced by. Option है increasing the oxide thickness, reducing the dielectric constant of oxide, increasing the oxide thickness and increasing the oxide dielectric constant, reducing the oxide thickness and increasing the oxide dielectric constant. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो डी हो जाएगा, reducing the oxide thickness and increasing the oxide dielectric constant. तो मॉस्फेट क्या होता है? मॉस्फेट का फुल फॉर्म होता है metal oxide semiconductor field effect transistor, और यह एक टाइप का इंसुलेटेड गेट होता है जो फैब्रिकेटेड रहता है कंट्रोल ऑक्सीडेशन सेमीकंडक्टर से, और इसमें सिलिकॉन, टिपिकल सिलिकॉन का यूज किया जाता है। तो मॉस्फेट का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, metal oxide semiconductor field effect transistor, और यह एक टाइप का इंसुलेटेड गेट होता है जिसमें उनकी फैब्रिकेशन लगा रहता है, फैब्रिकेटेड रहता है, और कंट्रोल ऑक्सीडेशन सेमीकंडक्टर रहता है टिपिकल सिलिकॉन के फॉर्म में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा गया threshold voltage of a MOSFET can be reduced by, तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है transformer core is made of lamination to reduce. तो ऑप्शन है eddy current loss only, hysteresis loss only, both hysteresis, hysteresis and eddy current loss, none of the above. तो इसका करेक्ट आंसर होगा जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें जो भी लॉस होता है तो वो एडी करंट लॉस के कारण लेमिनेशन को रिड्यूस किया जाता है। Transformer core is made of lamination to reduce eddy current loss. तो ट्रांसफार्मर में लेमिनेशन जो रिड्यूस किया जाता है वो एडी करंट लॉस ओनली। और हिस्टेसिस लॉस क्या होता है वो भी आपको बता दें। Transformer core is made of lamination to reduce eddy current loss. To reduce hysteresis loss we use silicon steel core. अगर सिलिकॉन स्टील कोर हम लोग यूज करते हैं तो उसमें हिस्टेसिस लॉस को रिड्यूस किया जाता है। और एडी करंट क्या होता है? Eddy current loops of electrical current induced within conductors by a changing magnetic field in the conductor according to Faraday's law of induction. क्या होता है कि जब loops of electrical current induced होता है किसी भी कंडक्टर के साथ by a charging magnetic field, magnetic field charging में, तो किसी भी कंडक्टर में, तो फैराडेज लॉ ऑफ इंडक्शन के अकॉर्डिंग, तो इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि जो फैराडेज लॉ बोलता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जब मीन्स अगर कहीं पर किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कराया जाता है तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो जाता है, प्रोड्यूस हो जाता है। तो transformer core is made of lamination to reduce eddy current loss. तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद next question, next question, when a two winding transformer is connected as an auto transformer its efficiency means full load. Option है remains the same, increases, decreases, rises to 100%। तो इसका करेक्ट आंसर होगा इंक्रीजेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन था ये क्वेश्चन bpsc ae 2018 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following motors runs at constant speed at all loads. तो इसका ऑप्शन है synchronous motor, induction motor, DC shunt motor, DC series motor. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा synchronous motor always runs at synchronous speed, क्योंकि इसका जो फॉर्मूला होता है सिंक्रोनस स्पीड का एन एस, तो 120 एफ बाई पी होता है। और एन एस क्या है, सिंक्रोनस स्पीड है, एफ क्या है फ्रीक्वेंसी, और पी क्या है नंबर ऑफ पोल्स है।
तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the electromechanical energy conservation is an, option है irreversible process, reversible process, isothermal process, none of the above. तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी का, का कंजर्वेशन होता है वो एक रिवर्सिबल प्रोसेस है। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the synchronous speed of a three phase induction motor having 12 poles the running on 50 hertz supply is. तो यहाँ पर हम लोगों को निकालना क्या है, सिंक्रोनस स्पीड। तो अभी इसका फॉर्मूला हमने बतलाया कि सिंक्रोनस स्पीड एन एस का फॉर्मूला होता है 120 एफ बाई पी। तो फ्रीक्वेंसी यहाँ पर दिया हुआ है और नंबर ऑफ पोल भी दिया हुआ है, तो कैलकुलेट कर लेना है हम लोग को 120 into fifty by twelve means five hundred R P M. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो डी हो जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन था और कई बार एग्जामिनेशन में ये पूछा भी गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a frictionless piston slowly compresses a gas in an adiabatic cylinder, the entropy change will be option है greater than zero, less than zero, equal to zero, none of the above. तो इसका करेक्ट आंसर होगा इक्वल टू जीरो। फ्रेंड्स ये इलेक्ट्रिकल पार्ट था तो थोड़ा सा डिफ़िकल्टी है क्योंकि हम लोगों का ब्रांच सिविल है और कुछ लोग इसमें मैकेनिकल वाले भी हैं, लेकिन इलेक्ट्रिकल वालों से रिक्वेस्ट है कि वो लोग को अगर कुछ कन्फ्यूजन है तो वो लोग कमेंट करके इसमें पूछ सकते हैं। और जितना भी क्वेश्चंस ऑलमोस्ट है ये सारा इलेक्ट्रिकल से ही है और ये पार्ट थोड़ा टफ था सिविल एंड मैकेनिकल वालों के लिए। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यूट्यूब पे सारा वीडियो लेक्चर भी अवेलेबल है सब्जेक्ट वाइज।